तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। अब देखो ये जो क्वेश्चन है वो फ्लक्स से रिलेटेड है। फ्लक्स क्या होता है? फ्लक्स होता है number of lines crossing to a particular area. Crossing मतलब पेनिट्रेट करना, पार हो जाना। अब यहाँ पे एक स्क्वायर है जिसकी साइड L है यार। चलो ये स्क्वायर है, ये मेरी जो डायरी है इसको मैं स्क्वायर एज्यूम कर लेता हूँ, तो इसकी साइड कुछ L है, समझने की कोशिश करना। In the plane of the paper, अभी जब पेपर में पढ़ाई हो रही थी तो पेपर का प्लेन था, अभी कहाँ है बोर्ड का प्लेन। तो ये जो है वो मेरा प्लेन ऑफ पेपर है, इसी के प्लेन में uniform electric field है। क्या मतलब इसी के प्लेन, इसी का प्लेन मतलब ऐसे पैरेलल, या तो इधर से इधर आ रही है या तो इधर से इधर जा रही है, मतलब इस प्लेन के हॉरिजॉन्टल electric field है। हॉरिजॉन्टल या तो ऐसे होगी हॉरिजॉन्टल या तो ऐसे है, ऐसे नहीं हो सकती, वो प्लेन के परपेंडिकुलर आ जाएगी, ऐसे नहीं फील्ड लाइन जा सकती, वो प्लेन से थीटा डिग्री पर आ जाएगी। तो इसी के प्लेन में हॉरिजॉन्टल लाइन पास हो रही है, बराबर है। In the same plane angle horizontal कहता है electric field uniform है, उसी के प्लेन में acting on the same plane at angle theta with horizontal side of the square is shown in figure. मतलब हॉरिजॉन्टल तो है, जैसे देखो ये जो साइड है वो हॉरिजॉन्टल है, लेकिन electric field लाइन इस साइड से थीटा डिग्री पर है, मतलब ऐसे कुछ ऐसे लाइन है, ऐसे जा रही, ऐसे हॉरिजॉन्टल, ये एंगल थीटा हो गया, बराबर है। चलो तो यहां से हमें फ्लक्स कैलकुलेट करना है। What is the electric flux to the surface, इस सरफेस से स्क्वायर से कितनी फ्लक्स होगी, कितनी लाइनें इसको क्रॉस कर रही हैं। अब कॉमन सेंस की बात है कि अगर देखो अगर ये स्क्वायर है और फील्ड लाइन है इसी के प्लेन में है तो कोई फ्लक्स नहीं बनेगा, क्योंकि कोई लाइन इसके अंदर इस सरफेस को कोई क्रॉस ही नहीं कर रही है, तो फ्लक्स बन गया जीरो। मैथमेटिकली भी इसको कर सकते हो, मैं बोर्ड में एक बार समझा देता हूं आपको। एक बोर्ड के प्लेन में स्क्वायर है, समझना। अब जो electric field होगी वो बोर्ड में ही आएगी, बोर्ड से बाहर नहीं आएगी। तो बोर्ड के प्लेन में स्क्वायर के साइड से थीटा, ये स्क्वायर का साइड है, बोर्ड के प्लेन में ये फील्ड हो गई जो कि थीटा डिग्री पर है। ये फील्ड लाइन बोर्ड के बाहर नहीं है, बोर्ड में ही है, बोर्ड के प्लेन में है। अब जो एल से है वो थीटा डिग्री पे है। अब फ्लक्स अगर इस स्क्वायर से निकालना है तो फ्लक्स का फार्मूला क्या होता है? फ्लक्स होता है ई ए कॉस थीटा। यार ई क्या है? electric field, कोई बात नहीं, वेक्टर है। एरिया क्या है? Area vector. अब यह स्क्वायर जो है इसी के प्लेन में है, तो इसका एरिया वेक्टर या तो बोर्ड के बाहर आएगा या तो बोर्ड के अंदर आएगा, पर हम पॉजिटिव डायरेक्शन में लेते हैं तो बोर्ड के बाहर मैं पॉजिटिव कंसीडर कर लेता हूं, तो एरिया वेक्टर बाहर आ गया। अब electric field बोर्ड में रह गई और एरिया वेक्टर ए है, तो electric field और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल 90 डिग्री बन गया यार, ये एंगल 90 डिग्री है, तो ये थीटा गया 90। इसका मतलब ये हुआ कि ई ए कॉस 90, ये थीटा, ये थीटा तो साइड से एंगल है भाई, ठीक है, ये theta dash, theta dash electric field और एरिया के बीच, तो थीटा डैश आ गया 90, तो कुल मिला के फ्लक्स जीरो आ गया, बराबर है। वैसे भी यार जब फील्ड लाइन है बोर्ड से क्रॉस होंगी तब इस स्क्वायर से फ्लक्स बनेगा, अभी इसके टेंजेंशियली निकल जा रहे हैं तो फ्लक्स जीरो है, तो हमारा डी ऑप्शन सही है। ये थोड़ा समझ में नहीं आता बच्चों।